जो चाहोगे वो मिलेगा, बस अच्छा स्कोर लेकर आओ। और देखो, एक अच्छा स्कोर लाने का मतलब ये नहीं कि आपको 90 मार्क्स लाने हैं, 95 मार्क्स लाने हैं, 66 मार्क्स। आप लोग बोलते हो ना कि सर निटी बॉम्बे तो आप आई एम मुंबई में कन्वर्ट हो गया, कहाँ से मास्टर्स करें gate के through? ISC Bangalore master of management का प्रोग्राम मिला है, बेहतरीन प्लेसमेंट्स हैं। देखो सुपरफिशियल पढ़ के जाओगे, ऊपर ऊपर से पढ़ के जाओगे, क्रैश कोर्स से पढ़ के जाओगे, तो यार अगर आपके ना बेसिक्स बहुत अच्छे नहीं है, आपकी इलेवेंथ ट्वेल्थ की फिजिक्स बहुत अच्छी नहीं है, ट्वेल्थ की तो छोड़ो इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स बहुत अच्छी नहीं है, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हो, सिंसियरली प्रिपेयर कर रहे हो, पेपर किसी भी तरीके का आया, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, सौ में से पचास नंबर लाना, पचपन नंबर लाना, साठ नंबर लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। बेटा आप लोगों ने बहुत सारे लोगों से सुना होगा, इंटरनेट पर बहुत जगह पे पढ़ा होगा, GATE preparation is a waste of time. यार जो भी ऐसा बोलते हैं, जो भी ऐसा लिखते हैं, आई एम टेलिंग यू, अधिकतर मोस्ट ऑफ देम वो लोग होते हैं जो gate के लिए सिंसियरली सीरियसली प्रिपेयर नहीं करते हैं, या फिर gate के लिए प्रिपेयर तो करते हैं लेकिन सही कंटेंट के साथ, सही डायरेक्शन में, सही स्ट्रेटेजी से, सही गाइडेंस में प्रिपरेशन नहीं करते हैं। तो यार आज मैं आप लोगों के लिए एक आई ओपनर सेशन लेकर आया हूं, जहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि जनरल कैटेगरी में किस तरीके से 50-60 नंबर पर बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली हैं, इनफैक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जॉब भी मिली है, है ना। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखना, ये एक आई ओपनर सेशन है और 100% आपका कॉन्फिडेंस यहां से बूस्ट होने वाला है। यार देखो, ये मेरा बच्चा है हरि कृष्णन, केरला का बच्चा है, इसको सरकारी नौकरी मिली है nuclear power corporation of India limited की तरफ से। इस बच्चे को ऑफर लेटर मिला है इंजीनियर ट्रेनी की पोस्ट के लिए। ये बच्चा मेरे से ही अनअकैडमी प्लस पर पूरा फ्लूइड थर्मल पढ़ा है। अब देखते हैं यार कितने मार्क्स पर इस बच्चे को एनपीसीआईएल का ऑफर लेटर मिला है, है ना। तो यार देखो, इस बच्चे के मैकेनिकल में आउट ऑफ 151 मार्क्स थे, 51 मार्क्स पर इस बच्चे को इंटरव्यू के लिए कॉल आया था और ऑफ कोर्स इस बच्चे ने सीरियसली पढ़ा है, सिंसियरली पढ़ा है, तो इंटरव्यू भी क्लियर किया। तो देखो 100 में से 51 नंबर पर इंटरव्यू का कॉल आया और कन्वर्ट भी किया। और अगर मैं XE की बात करूं तो इस बच्चे के XE में आउट ऑफ 161.33 मार्क्स थे और 61.33 मार्क्स पर इस बच्चे को आईआईटी मद्रास का थर्मल का ऑफर लेटर मिला था। तो खैर अभी तो ये बच्चा न्यूक्लियर पावर ज्वाइन कर रहा है, है ना। एक और एग्जांपल आपको देता हूं, यह है मेरा बच्चा प्रहलाद, इसको भी न्यूक्लियर पावर की तरफ से ऑफर लेटर मिला है इंजीनियर ट्रेनी पोस्ट के लिए और इसने भी पूरा थर्मल फ्लूइड मेरे से ही पढ़ा है। अब देखते हैं इसको कितने मार्क्स पर ऑफर लेटर मिला है न्यूक्लियर पावर का। आउट ऑफ 100 बच्चे के मैकेनिकल में 51.67 मार्क्स थे बेटा। आउट ऑफ 100 51.67 मार्क्स। पहले वाले के 51 मार्क्स, इस बच्चे के 51.67 मार्क्स। दोनों ही जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं। इनफैक्ट आज मैं जितने भी नेगी सोल्जर से आपको मिलवाने वाला हूं सब जनरल कैटेगरी के हैं। 51.67 मार्क्स पर बच्चे को इंटरव्यू का कॉल आता है, अच्छे से पढ़ा है, इंटरव्यू क्रैक होता है, सरकारी नौकरी, वो भी न्यूक्लियर पावर जैसी गवर्नमेंट कंपनी में। इस बच्चे के अगर XE की बात करूं तो XE में इस बच्चे के 66 मार्क्स थे। 66 मार्क्स पर इस बच्चे को आईआईटी मद्रास का थर्मल का ऑफर लेटर मिला था। ये मेरा बच्चा है मंदार, XE में इस बच्चे के हैं 65 मार्क्स। 65 मार्क्स पर इस बच्चे को आईएससी बैंगलोर का मास्टर ऑफ मैनेजमेंट का कोर्स मिला है। आप लोग बोलते हो ना कि सर निटी बॉम्बे तो आप आईआईएम मुंबई में कन्वर्ट हो गया, कहाँ से मास्टर्स करें gate के through? IISc Bangalore master of management का प्रोग्राम मिला है। बेहतरीन प्लेसमेंट्स हैं। ये मेरा बच्चा है यश राय, 64.33 मार्क्स हैं इस बच्चे के XE पेपर में। जनरल कैटेगरी की बात चल रही है, यूआर कैटेगरी की बात चल रही है। 64.33 मार्क्स पर इस बच्चे को आईएससी बैंगलोर का मैकेनिकल मिला है, मैकेनिकल मिला है। ये मेरा बच्चा है अनुपम, मैकेनिकल में इस बच्चे के हैं 62.33 मार्क्स। इस बच्चे को 60, 62.33 मार्क्स पर आईआईटी बॉम्बे का थर्मल मिला है। ये मेरा बच्चा है रंजीत, 66 मार्क्स XE पेपर में, 66 मार्क्स पर आईआईटी बॉम्बे का थर्मल मिला है। बेटा अगर आप XE में एक अच्छा स्कोर लेकर आते हो, मेरे बच्चों को आईआईटी बॉम्बे का डिजाइन भी मिला है, आईआईटी बॉम्बे का थर्मल मिला है, आईआईटी बॉम्बे का मैन्युफैक्चरिंग मिला है। जो चाहोगे वो मिलेगा, बस अच्छा स्कोर लेकर आओ। और देखो, एक अच्छा स्कोर लाने का मतलब ये नहीं कि आपको 90 मार्क्स लाने हैं, 95 मार्क्स लाने हैं। 66 मार्क्स, 66 मार्क्स। 15 नंबर का मैथमेटिक्स है XE में, 15 नंबर का जनरल एप्टीट्यूड है। देखो मैथमेटिक्स मैं एक तरफ छोड़ देता हूं, एप्टीट्यूड में 15 में से 10 नंबर भी लाओगे और बाकी जो 70 नंबर है टेक्निकल के XE B, XE, अगर आप मेरे से पढ़ रहे हो, I am making you sure कि यार वर्स्ट केस में आप 50 नंबर 55 नंबर तो लेकर आओगे। मैं वर्स्ट केस की बात कर रहा हूं क्योंकि उतना डिटेल में मैं पढ़ाता हूं, उतना डिटेल में आप लोग पढ़ते हो कि यार पचास पचपन मार्क्स, पचास पचपन मार्क्स बहुत इजीली आप लोग ला सकते हो, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
ये मेरा बच्चा है अभिषेक, मैकेनिकल में आउट ऑफ 154 मार्क्स, 54 मार्क्स, मैं कोई 70-80 मार्क्स की बात नहीं कर रहा हूं, 54 मार्क्स आईसी बेंगलोर का मोबिलिटी मिला है, मैकेनिकल का ही पार्ट है, मैकेनिकल डिपार्टमेंट का ही पार्ट है, मैकेनिकल डिपार्टमेंट का ही कोर्स है, मोबिलिटी इंजीनियरिंग मिला है 54 मार्क्स पर जनरल कैटेगरी में। I'm not talking about EWS, I'm not talking about OBC non-creamy layer, I'm not talking about SC category, ST category. मैं आज जो बात कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं। मेरा बच्चा प्रखर XE में 62.33 मार्क्स पर इस बच्चे को आईआईटी मद्रास का थर्मल मिला है। जस्ट कॉलेज से पास आउट है बच्चा, कॉलेज से पास आउट हुआ, IIT Madras thermal, fluid mechanics thermodynamics से लिखा था। तो यार अगेन आई एम सेइंग, सौ में से अगर आप सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हो, सिंसियरली प्रिपेयर कर रहे हो, पेपर किसी भी तरीके का आया, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है, सौ में से 50 नंबर लाना, 55 नंबर लाना, 60 नंबर लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। जितनी भी फोटोज मैं दिखा रहा हूं, किसी के भी ऐसा नहीं कि 70 से ज्यादा हैं। हाईएस्ट मार्क्स मैंने मेरे ख्याल से आपको 66 ही दिखाए होंगे। अगर मैं यहाँ पर सबके मार्क्स एक बार फिर से आपको दिखाऊं, ये देखो, हरिकृष्णन के 51 मार्क्स, प्रहलाद के 51.61 मार्क्स, मंदार के 65 मार्क्स, यश के 64.33 मार्क्स, मेरे बच्चे अनुपम के 62.33 मार्क्स, रंजीत के 66 मार्क्स, 54 मार्क्स मेरे बच्चे अभिषेक के, 62.33 मार्क्स प्रखर के। इट्स नॉट डिफिकल्ट, बस ये है कि आप लोगों को जो पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है, डेप्थ में पढ़ना है, इस तरीके से पढ़ना है कि आप जब क्वेश्चन आए एग्जामिनेशन हॉल में तो आप बना पाओ, और वो तभी आप बना पाओगे जब आप एक पर्टिकुलर डेप्थ तक जाओगे। देखो सुपरफिशियल पढ़ के जाओगे, ऊपर ऊपर से पढ़ के जाओगे, क्रैश कोर्स से पढ़ के जाओगे, तो यार अगर आपके ना बेसिक्स बहुत अच्छे नहीं है, आपकी इलेवेंथ ट्वेल्थ की फिजिक्स बहुत अच्छी नहीं है, ट्वेल्थ की तो छोड़ो इलेवेंथ क्लास की फिजिक्स बहुत अच्छी नहीं है, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो मैं यार आप लोगों को फिर बता रहा हूं, आई एम नॉट सेइंग कि आप 100 मार्क्स लेकर आओ, आप अगर ना 50 प्लस भी लाओगे तो एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी बन जाएगी। कोशिश करो 60 प्लस को टारगेट करने की, है ना, कोशिश करो 60 प्लस को टारगेट करने की। मैं आपके लिए एक टारगेट सेट कर ही देता हूँ, 60 प्लस आप टारगेट करो। देखो अगर मैं लास्ट ईयर का डेटा आपको बताऊं तो 60 प्लस अगर आपके रहे होंगे तो 450 से नीचे नीचे ही आपकी रैंक रही होगी। सिमिलरली अगर मैं XE में बात करूं तो अगर आपके 60 प्लस रहे होंगे लास्ट ईयर तो कहीं ना कहीं 170 से नीचे ही रैंक रही होगी। तो 60 प्लस एक बहुत अच्छा स्कोर है। अभी भी 6 महीने बचे हैं, है ना, एक अगस्त से जमकर मेहनत करने के लिए रेडी हो जाओ, है ना। अगर आप मुझे हर दिन, अगर आप पास आउट हो, ड्रॉपर हो, हर दिन अगर आप आठ घंटा नौ घंटा पढ़ सकते हो, you give your next six months to me, I will make sure कि अगले साल आपका फोटो भी इसी तरीके से किसी आईआईटी के लिए लग रहा हो, आईआईएससी बैंगलोर के लिए लग रहा हो, या फिर किसी सरकारी नौकरी के लिए लग रहा हो। ये मेरी जिम्मेदारी है, ये मेरी जिम्मेदारी, I will take care of that. लेकिन हाँ, बस ये है कि आपको पढ़ने के लिए रेडी रहना है। और मैं अभी भी, और ये सारे जनरल कैटेगरी के हैं, again I am I am telling you, ये जितनी भी फोटोज मैंने आपको दिखाई हैं आज, सब जनरल कैटेगरी के हैं। ईडब्ल्यूएस और नीचे जाएगा cut off, S C S T और नीचे जाएगा। तो अगर आप अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो अभी ऑफर भी चल रहा है जो कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई तक ही वैलिड है। थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई से हम लोग नए बैचेस भी स्टार्ट कर रहे हैं। 2025 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हो यार, 8,499 में आपको टोटल आठ महीने का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा और that is more than sufficient. 2025 के लिए मोर देन सफिशिएंट है। और आपने अगर मेरे से कहीं इधर उधर थर्मोडायनेमिक्स पढ़ा है, आप मेरे से फ्लूइड मैकेनिक्स पढ़ना चाह रहे हो, आप मेरे से एप्लीकेशंस ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पढ़ना चाह रहे हो, आप मेरे से हीट ट्रांसफर पढ़ना चाह रहे हो, आप मेरे से XE के एक्स्ट्रा टॉपिक्स पढ़ना चाह रहे हो, सब मैं अनअकैडमी प्लस पर पढ़ा रहा हूं, आ जाओ। और एक और चीज बेटा, जो लोग 2026 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं, बारह प्लस छह अट्ठारह महीने का टोटल सब्सक्रिप्शन आपको मिल जाएगा मात्र ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे में। ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे में मतलब लगभग बाईस रुपए पर डे पड़ेगा। 2026 के अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। और ये तो बेटा इंडिया का मोस्ट अफोर्डेबल बैच है 2027 के लिए। 24 महीने का सब्सक्रिप्शन लोगे तो 6 महीना एक्स्ट्रा, 30 महीने का सब्सक्रिप्शन आपको मिलेगा जो कि आपका पूरा gate 2027 तक वैलिड रहेगा। और इससे कम दाम आपको इंडिया में कहीं नहीं मिलेंगे, कहीं नहीं मतलब कहीं नहीं। देखो, एक तो सबसे पहली चीज आपको बेस्ट एडुकेटर्स मिल रहे हैं, बेस्ट मैकेनिकल की टीम मिल रही है, बेस्ट कंटेंट मिल रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है। बाकी यार अगर प्राइस भी बेस्ट है तो ये तो सोने पे सुहागे वाली बात हो गई। कोड आपको लगाना है नेगेटन ताकि आप मेरी गाइडेंस में पढ़ पाओ। नेगेटन लगाओगे तो ये ऑफर आप अवेल कर पाओगे, इसके साथ साथ आप मेरी गाइडेंस में आ जाओगे। Again I am reminding you, ये जो ऑफर है इकतीस जुलाई तक वैलिड है, है ना। तो यार मेहनत करने के लिए रेडी हो जाओ। आज का ये सेशन आपके लिए आई ओपनर सेशन था, जहां पर आपको समझ में आया होगा कि यार साठ नंबर पर भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। चलो, thank you so much, take care, thank you everyone.